नमस्कार दोस्तो जानी केसे में आपका स्वागत हैं हम रोजाना स्वास्त सम्मंदित जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल आइकोन को जरूर दबाई जिससे की हमारे सब्वी फीडियो की नॉटिफिकेशन मिले आपको सबस होती है यदि पेट खराब रहेगा तो दूसरे अन्य रोग होने की संभावना काफी बढ़ जाते हैं अंतर आपके लिए यह आवशक्त हो जाता है कि दिन भर जो भी खाया पिया गया हो उससे निर्मीत मल को अगली सुबह पुरी तरह निकाल दिया जाए और यह सब तभी ह होगा जब आपका पेट अच्छी तरह से साफ होता हो यदि पेट अच्छे से साफ ना हो रहा हो तो निच्छित ही आप किसी बड़े रोग का शेकार हो सकते हो इसलिए पेट साफ रखने है तू करिये सरल और सफल उपाए नमबर एक मैदे वाली चीजे खाना बन करें नमबर दो रोजाना सुबह उठे ही गुनगुने पानी पीने की अरद दालें नमबर तीन खाना खाने के बीच में थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी पीए या खाना खाने के एक घंटे बाद एक कब गरम पानी फुक फुक कर पीए 4. भूख से ज़्यादा ना खाये खाना खाने के बाद अंतमे गुर खाये शुगर के रोगी सेवन ना करे 5. रात को गुनगुना से थोड़ा ज़्यादा गरम दूत का इस्तिमाल करे 6. सोने से पहले 5 और 6 ग्राम का एक तिरिफ़ना चूरन गुनविने पानी के साथ से 7. अच्छा भूक लगने पर ही कुछ खाए 8. दिन में सोने से बचे 9. हलके वायाम या आसान प्रानायम प्रती दिन अउश्य करे 10. दिन भर में खाने पर कम और पानी पीने पर ज़्यादा फोकस करे उमीद करता हूँ दोस्तों आपको हमारी यह जानकारी पसंद आयो होगी यदि आपको हमारी यह जानकारी पसंद आती है तो कृपया इस जानकारी को अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करे ताकि वह भी इस जानकारी का लाब उटा सके यदि आप किसी समस्या के बारे में या कोई जानकारी हम तक शेर करना चाहते है तो अपनी किमती राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद तो अपनी किमती राय करना चाहते है